हेलो दोस्तों, Quickias में आपका स्वागत है। करंट अफेयर 2022-23 के अंतर्गत आज हम लोग बहुत महत्वपूर्ण करंट अफेयर करेंगे और यहाँ से क्वेश्चन आपको 100% आएंगे। ठीक है, सबसे पहले हम कुछ, कुछ जो है स्टेचू की बात कर लेते हैं। उन स्टेचू का नाम क्या रखा गया और वो कहाँ पे लगाई गई और किन की स्टेचू है वो। सबसे पहले याद रखिएगा, रामानुजाचार्य की जो स्टेचू है वो तीन जगह पे लगाई गई है। सबसे पहले लगाई गई है जो वो तेलंगाना में है, हैदराबाद में है। उसका नाम है स्टैचू ऑफ इक्वालिटी नाम है इसका। ये हमेशा समानता की बात करते थे, अपने जीवन में समानता के बारे में ही इन्होंने सारा काम किया, इसीलिए इनको, इनकी मूर्ति का नाम रखा गया है स्टैचू ऑफ इक्वालिटी। ये बैठी हुई मुद्रा में हैदराबाद के तेलंगाना में, तेलंगाना में बनाई गई है ये मूर्ति और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको आप इसको याद रखिएगा। ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, कि स्टैचू ऑफ इक्वालिटी किसकी मूर्ति है, या फिर या रामानुजाचार्य की मूर्ति जो हैदराबाद में स्थापित है उसका क्या नाम रखा गया है, तो उसका नाम है, आप याद रखिएगा, स्टैचू ऑफ इक्वालिटी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्टैचू ऑफ डिग्निटी, ये भी रामानुजाचार्य की ही मूर्ति है और ये अयोध्या में लगाई गई है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। याद रखिएगा क्योंकि यूपीपीसीएस में ऐसी ये क्वेश्चन आ सकता है 100%। ठीक है, ये भी रामानुजाचार्य की ही मूर्ति है, लेकिन उसका नाम रखा गया है स्टैचू ऑफ डिग्निटी। ठीक है, और याद रखिएगा ये मूर्ति जो है स्टैचू ऑफ डिग्निटी जो है, ये इसे हम एक और नाम दिया गया है, मर्यादा मूर्ति भी इसे नाम दिया गया है। इसका आवरण जो है बाईस, बारह अक्टूबर 2022 को किया गया था योगी आदित्यनाथ द्वारा, मुख्यमंत्री के द्वारा, अयोध्या में, और रामानुजाचार्य की मूर्ति यह भी है। ठीक है, तो दूसरी मूर्ति कहाँ लगाई गई है? अयोध्या में लगाई गई है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। तीसरी मूर्ति भी इन्हीं की लगाई गई है, रामानुजाचार्य की, और ये जम्मू कश्मीर में लगाई गई है और इसका नाम रखा गया है स्टैचू ऑफ पीस। ठीक है, स्टैचू ऑफ पीस के नाम से जम्मू कश्मीर में लगाई गई है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो रामानुजाचार्य की मूर्ति तीन जगह पर लगाई गई है। जम्मू कश्मीर में जो लगाई गई स्टैचू ऑफ पीस कहा गया है, जो अयोध्या में लगाई गई है उसे स्टैचू ऑफ डिग्निटी कहा गया है, और जो हैदराबाद में लगाई गई है उसका नाम है स्टैचू ऑफ इक्वालिटी। तो तीनों आपको याद रखना है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इसलिए इनको अच्छे से याद रखना है। इसके बाद है स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी, ये लगाई गई है। ये नाथ प्रभु जो हैं ये केम्पेगौड़ा हैं, ये बंगलुरु के संस्थापक भी हैं और इनकी मूर्ति बंगलुरु में लगाई गई है स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी के नाम से। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके बाद है राजस्थान के पाली जिले में जैतपुरा में लगाया गया है स्टैचू ऑफ पीस। तो स्टैचू ऑफ पीस ये जैनाचार्य हैं, उनका नाम है श्री विजय बल्लभ सुरेश्वर जी महाराज। इनकी मूर्ति लगाई गई है स्टैचू ऑफ पीस के नाम से राजस्थान के पाली जिले में। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि जो है कुछ करंट अफेयर की एग्जाम अगर बात करें तो कुछ यूपी से जुड़े हुए करंट अफेयर हैं और कुछ जो है राष्ट्रीय करंट अफेयर हैं, तो हम सबकी चर्चा एक एक करके करते हैं। सबसे पहले जो न्यूज है, याद रखिएगा 24 मार्च 2023 को उत्तर प्रदेश के वाराणसी के रुद्राक्ष कॉन्क्लेव सेंटर में world one world TB summit 2023 का आयोजन किया गया है। प्रधानमंत्री के द्वारा उसका उद्घाटन किया गया था। तो आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में कि world one world TB summit का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस जिले में किया गया है, तो वाराणसी में किया गया है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। टीबी को समाप्त करने के लिए ये किया गया है और टीबी को 2025 तक समाप्त करने का लक्ष्य भी रखा गया है। दूसरा क्वेश्चन है, 21 से 25 मार्च 2023 को उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां इकतालीसवें all India police athletics championship का आयोजन किया गया है, तो वह है लखनऊ। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में प्रदत्त संसद रत्न अवार्ड 2023 से सम्मानित उत्तर प्रदेश के एकमात्र सांसद का नाम क्या है? विशंभर प्रसाद निषाद। इन्हें जो है कौन सा अवार्ड दिया गया तो बहुत ही महत्वपूर्ण है और इस अवार्ड का नाम है संसद रत्न अवार्ड 2023। ये भी उत्तर प्रदेश के सांसद हैं, इनको दिया गया है, तो काफी महत्वपूर्ण है ये। नेक्स्ट है, हाल ही में मुख्यमंत्री सड़क सुधार योजना शुरू करने वाला राज्य कौन है? तो ये है उत्तर प्रदेश। ये मुख्यमंत्री सड़क सुधार योजना की शुरुआत किया है उत्तर प्रदेश ने। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर है जहां हाल ही में ताज महोत्सव का आयोजन किया गया है? आगरा में। नेक्स्ट है, हाल ही में नियुक्त देश के नए औषधि महानियंत्रक डॉक्टर राजीव सिंह रघुवंशी का संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? तो बलिया से है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने राजधानी लखनऊ में स्थित कितनी ऐतिहासिक इमारतों को हेरिटेज होटल में बदलने का निर्णय लिया है? पांच। पांच इमारतों को हेरिटेज होटल में बदला जाएगा, ये भी उत्तर प्रदेश की सरकार ने निर्णय लिया है लखनऊ में। नेक्स्ट है, देश का वह राज्य जिसने देश में नवनिर्मित सेंट्रल विस्टा की तर्ज पर नया विधान भवन बनाने का निर्णय लिया है? उत्तर प्रदेश सरकार ने। जैसे केंद्र में सेंट्रल विस्टा के तहत पार्लियामेंट बनाया जा रहा है, उसी तरह से उत्तर प्रदेश में विधानसभा बनाई जा रही है। याद रखिएगा, ये भी काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखना है।
नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के वे जिले जहां निवासित गोडा गौड़ जाति को उत्तर प्रदेश सरकार ने अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया है, तो ये जनजाति गौड़ जनजाति उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है, ये भी आपको याद रखना है। और ये जनजाति का दर्जा चार जिलों में दिया गया है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। पहला है संत कबीर नगर, कुशीनगर, चंदौली और भदोही। ये चार जिलों में गौड़ जनजाति को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया गया है। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय रेलवे ने उत्तर प्रदेश के किस शहर से भारत गौरव पर्यटन ट्रेन के साथ गुरु कृपा यात्रा शुरू करने का फैसला किया है? लखनऊ से। ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर भारत का वह कौन सा राज्य है जिसने हाल ही में अपनी खेल नीति को मंजूरी दी है? तो उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने जो है एक जिला एक खेल नीति की शुरुआत की है, जो काफी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का वह नगर जहां हाल ही में राज्य का पहला पशु विद्युत शवदाह केंद्र गृह बनाया गया है, तो ये वाराणसी में है। पशुओं को जलाने के लिए उत्तर प्रदेश का पहला शवगृह जो है दाह केंद्र बनाया गया है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के वह राजनेता जिन्होंने हाल ही में राही मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का वह राज्य जिसने हाल ही में अपने राज्य के प्रत्येक विकास खंड में एक ग्रामीण स्टेडियम और एक ओपन जिम स्थापित करने की घोषणा की है, उत्तर प्रदेश की सरकार ने गांव में जो है एक स्टेडियम बनाने का निर्णय लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडियन फार्मा फेयर के आठवें संस्करण की मेजबानी करने वाला राज्य कौन है? उत्तर प्रदेश, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मार्च 2023 को शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के पर्यटन मंत्रियों की बैठक की मेजबानी उत्तर प्रदेश के किस शहर में की गई है? तो वाराणसी में, याद रखिएगा, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि एससीओ की बैठक उत्तर भारत में होने वाली है, तो इसमें जो है याद रखिएगा उसमें जो टूरिज्म मिनिस्ट्री है उनके जो सदस्य हैं उनका वाराणसी में मीटिंग किया गया है, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का वह जिला जहां से हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने नौ राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का शिलान्यास किया है, वो है महोबा। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रदेश के पांच बस अड्डों को एयरपोर्ट की तर्ज पर विकसित करने का निर्णय लिया है, ट्रिपल पी मॉडल पर। ठीक है, तो उसके लिए कितना निवेश करने की आवश्यकता किया गया है? तो एक हजार करोड़ रुपए, ये काफी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहाँ हाल ही में केंद्र सरकार ने एमपी, ठीक है, मिश्रा प्रधानमंत्री mega integrated textiles region and apparel park स्थापित करने की मंजूरी दी है, तो वो है आपका हरदोई। ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, देश का वह राज्य जिसने हाल ही में टाउनशिप नीति 2023 का की पेशकश की है, वो है यूपी। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रयागराज स्थित इविन क्रिश्चियन कॉलेज के प्रोफेसर डॉक्टर अरुण मिश्रा द्वारा संस्कृत सीखने के हेतु विकसित ऑनलाइन गेम का नाम क्या रखा गया है? शास्त्रार्थ। ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने प्राचीन और ऐतिहासिक स्थलों को संरक्षित स्थल घोषित किया है? 18। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहाँ हाल ही में all India police athletics championship का आयोजन किया गया है, तो यह है आपका लखनऊ। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रदेश में कितने नए हाईटेक कारागार बनाने की घोषणा की है? 20। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रदेश के कुल कितने प्राथमिक विद्यालयों को निपुण विद्यालय की तर्ज पर दर्जा देने का निर्णय लिया है? चौवालीस हजार विद्यालयों को निपुण विद्यालय का दर्जा दिया जाएगा। निपुण विद्यालय का दर्जा देने का काम उत्तर प्रदेश सरकार इस समय कर रही है। नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने एकल अभिभावक अफसरों को भी बाल्य देखभाल हेतु कितनी अवधि का अवकाश देने की घोषणा की है? दो वर्ष का। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रदेश में कुल कितने नए निजी विश्वविद्यालय खोलने की अनुमति दी है? चार। ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का वह मंडल जहाँ हाल ही में राज्य सरकार ने पाँच ग्रामीण लर्निंग सेंटर बनाने की घोषणा की है, बरेली मंडल में। यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहाँ नोएडा के बाद दूसरी रीजनल फिल्म सिटी बनाने की घोषणा उत्तर प्रदेश की सरकार ने किया है, गोरखपुर। तो याद रखिएगा, नोएडा के अलावा गोरखपुर में फिल्म सिटी बनाई जा रही है। ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश स्थित वह चिकित्सा संस्थान जहाँ हाल ही में Indo Israel trauma centre course का शुभारंभ किया गया है, तो याद रखिएगा बीएचयू ट्रामा सेंटर वाराणसी में। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के वह शहर जहाँ हाल ही में हाईटेक मिनिस्ट्री अस्पताल बनाने की अनुमति केंद्र सरकार ने के रक्षा मंत्रालय ने दिया है, मेरठ और लखनऊ में। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, वह उत्तर भारतीय राज्य जिसने हाल ही में फिल्म नीति 2023 को मंजूरी दी है, उत्तर प्रदेश की सरकार ने।
नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राज्य में स्थित कुल कितने आईटीआई को अपग्रेड करने का लक्ष्य रखा गया है? 150। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी उत्तर प्रदेश आर्थिक नीति 2022-23 के अनुसार उत्तर प्रदेश का गेहूं और खाद्यान्न उत्पादन में कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान है। नेक्स्ट है, 22 मार्च 2023 को नई दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ क्षेत्र कार्यालय और नवाचार केंद्र का शिलान्यास किया है किसने? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो सारे क्वेश्चन आपको रिवीजन करने के लिए किए जा रहे हैं, बिल्कुल मैराथन रिवीजन करा रहा हूं मैं। आप एक बार दो बार इसको देखे रहेंगे तो आपको बिल्कुल याद हो जाएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस तरह की क्लास लगातार आपको मिलती रहे। नेक्स्ट है, 15 मार्च 2023 को भारत में महिला और पुरुष 2022 रिपोर्ट जारी की गई सांख्यिकी और कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 14-15 मार्च 2023 को साझा बौद्ध विरासत का एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया है, कहां पर? नई दिल्ली के विज्ञान भवन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 14 मार्च 2023 को एससीओ युवा परिषद की सोलहवीं बैठक किस देश की अध्यक्षता में की गई है? भारत की। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। 13 मार्च 2023 को नेपाल के नए राष्ट्रपति कौन बनाए गए हैं? तो रामचंद्र पौडेल। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा, क्योंकि हमारा पड़ोसी है तो आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, 10 मार्च 2023 को भारत अमेरिका की पांचवीं वाणिज्यिक वार्ता बैठक आयोजित कहाँ की गई है? नई दिल्ली में। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, 13 मार्च 2023 को पंचानवे ऑस्कर अवार्ड समारोह में भारतीय फिल्म ट्रिपल आर के किस गीत को बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग के तहत ऑस्कर अवार्ड दिया गया है? नाटू नाटू को। ठीक है। नेक्स्ट है, 9 मार्च 2023 को उन्नीसवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक किसकी अध्यक्षता में की गई है? थाईलैंड की अध्यक्षता में। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 9 मार्च 2023 को प्रसिद्ध हिंदी लेखक जिन्हें उनके व्यंग्यात्मक उपन्यास पागल खाना के लिए बत्तीसवां व्यास पुरस्कार सम्मानित किया गया है, डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 8 मार्च 2023 को त्रिपुरा के मुख्यमंत्री के पद की शपथ किसने ली थी? माणिक साहा ने। यह भी क्वेश्चन आपसे पूर्वांचल से जुड़ा हुआ है तो पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, 6 मार्च 2023 को किस भारतीय सिविल सेवक सिविल लेखा सेवा अधिकारी को भारत सरकार द्वारा लेखा महानियंत्रक परीक्षक बनाया गया है? एस एस दुबे को। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। 6 मार्च 2023 को डिजिटल भुगतान जागरूकता सप्ताह 2023 के जो है अवसर पर हर पेमेंट डिजिटल अभियान का शुभारंभ किसने किया है? भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किया गया है। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह ब्रिटिश वास्तुकार जिन्होंने हाल ही में 2023 का प्रिंजल आर्किटेक्चर पुरस्कार जीता है, डेविड चिप, डेविड, याद रखिएगा, डेविड चिपरफील्ड ने किया है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, वह प्रसिद्ध कर्नाटक गायिका जिन्होंने हाल ही में संगीत अकेडमी द्वारा दो हज़ार तेईस के संगीत कलानिधि पुरस्कार सम्मानित किया गया है, बॉम्बे जयश्री को। ठीक है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, वह प्रसिद्ध तमिल लेखक जिन्हें हाल ही में वर्ष 2022 के लिए प्रसिद्ध सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है, शिव शंकरी को सम्मानित किया गया है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो ने अपने बारहवें साल पुराने किस मौसम उपग्रह को सफलतापूर्वक प्रशांत महासागर में गिरा दिया है? तो मेघा ट्रॉपिकल वन, ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो ये पचास क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण करंट अफेयर के थे, इनको आपको केवल रिवीजन करना था, ये यूपी स्पेशल से थे, यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह की क्लास आपको लगातार मिलती रहे। Okay, thank you.